है गाईज वेल्कम बैक तो मैं चैनल इहोब यू आर फिट अन फाइन मैं हूं मिष्टी और आज मैं आप सबके साथ एक फेशल किट रिव्यू विट डेमो शेयर करने वाली हूं रिव्यू प्लस डेमो क्योंकि गाईज मुझे एपलाई करनी थी आज और मैंने सोची कि क्यों आप सबके सामने ही इसे एपलाई कर लूँ और इसकी रिव्यू भी शेयर कर लूँ तो यह है ऐस गुडनेस की कैरट मॉश्यर बैलन्स फेशल किट यह देखो गाईज देख सकत यह देखता है मेरी इसकीन टाइब तो कंशन टाइप अथे तो कर टमीन विचशन टाइप अशान स्चय आप्ट आपके सिरल को विच्छा इंट्रियू इंटीट आउक्सिद जो की आपकी सिकीन को हेल्दी बना देगा तो देखता है और इसकी नेट वेते हैं थार्टी विटमीन अगोगी तो वितमीन अ मीन आपकी तो एब हैं इन्फ ईकर एपको फिर एर्गन आयल है गाइस अश्क आप तरियृ आपको टियू कि आयरी के घ्रियृ बना देता है अज़ एक बालज कर देता है थैस ऑल जो में को एक बैर खराक्टियम्त करता है मैं जो जो चीन ए किया क्योंकि मुझे ट्राइम ही नहीं मिली है तो एकदम मैंने मेरी फेस दिख रहे आपको दिख रहे है तो मैं अभी इस पर इसे एपलाई करके आपको दिखाउंगी देखते हैं कि यह मेरी स्कीन को प्रेप करते है तो चलो शुरू करते आज की वीटियो इसमें देख दो पाउच आती है यह देखो बहुत बड़ी बड़ी है पाउच मुझे तो इतनी लगेगा भी नहीं तो मैं क्या करूंगी कि मैं मेरी मम्मी को बोल दूंगी कि वो भी आज कर ले इसे तो आप भी ऐसा ही किया करो और अगर आपके पास दूसरा कोई नहीं है इसे अपलाई करने के लिए तो मेरे एक टीप से आपको कि आप पहले इसे अपनी फेस पर कर लो और फिर आप पूरी बड़ी पर भी इसे अपलाई कर लेना कैरट ओल है गाईज फेशियल कीट है तो क्या हुआ अपनी पूरी बड़ी का भी एक अच्छी क्लेंजिंग रूटीन हो जाएगी त कर सकते हो चलो शुरू करते है तो इसमें नमबर भी गया है घाय गाईज लाईज प्रे इससअ फॉर इस इस лег YES तरह के नमबर दी गया है तOMबर 18 क्लेंजिंग मिल्क तो फर्स्ट है गाइस क्लेंजिंग मिल्क तो मिल्क बोलागा है लेकिन यह अपको जेंट्ली मैसाज करनी है आपकी स्कीन पर तो चलो शुरू करते हैं एक दम ठीक है गाइस यह देखो एक दम ठीक मुझे लगा था कि यह तुरू से राणी राणी सहोड़ा वॉटरी सहोगा लेकिन यह देखो गाइस वाह इसकी श्मेल बहुत अच्छी बहुत अच्छी है रिफ्रेशिंग वाली एक स्मेल है गईस अधुर्टील पिए अपर जब को दूट्स की बहुत अच्छी है गाइज मैं इस गुड़नेस की बहुत सारी प्रोड़ाट लिए उसकी टोनर उसकी जो फेस्वश आती है तो क्रीम मैंने कभी उस नहीं की है लेकिन हाना टोनर फेस्वश और फेशल किट एक मैंने उसकी थी तो यह मेरी दूसरी वाली होगी, कैरोड वाली, इसे मैंने कभी यूज नहीं की है, तो चलो देखते हैं, आपको अपकी नेक को भी भूल ली नहीं चाहिए, तो उधर भी, आपको मसाज करनी है, और फेशिल बहगेदा सब घर पर किया करो, अभी तो करोना है, और हमारी इदा तो पालर भी सबबंद है, और जब करोना चली भी जाएगी, तब भी, पालर पर पैसा खर्च मत किया करो, क्यूंकि मैं कभी पालर जाकर फेशिल नहीं करवाती हूं, वो one time investment है guys और कुछ फर्क नहीं परती है उससे तो ये एक regular basis routine है guys skin को healthy रखने के लिए आपको regular wise एक रेजीम मेंटेन करनी होगी आपकी morning skincare, evening skincare, night skincare, weekend skincare ये एक रेजीम होती है तो अगर आप वह सारी कल लोगे तो आपको पालर पर खर्च केंदी के जरूरत ही नहीं परेगी और अगर आपको facial candy के मन है कि आपको कही जानी है या फिर आपको अपकी आपको जरूरत है facial candy के तो आप भाट पर या से कर लो ये बहुत अच्छी वाली होती है मैंने वेल से सीखी करी थी वो भी बहुत अच्छी वाली थी तो देखो गाइस मैंने इस अच्छी तरह से अपनी face पर मसाज कर ली है और थ्री मिनिट्स फोर मिनिट्स हो गय है तो अब मैं इसे वाटर से थो कराती हूं ठीक है गाइस चलो देखो गाइस मैंने अपनी face वाश करके आ गयी है और देखो गाईस प्रेड़ी क्लेंजिंग में क्यूज करते ही जो फेस की हुलिया थी वो कुछ-कुछ ठीक होने लग गई और प्लीज गाइस सॉरी फॉर दाट नॉइस कि मेरी सामने वाली फ्लैट में काम चल रही है तो बहुत जादा शोर है तो प्लीज गाइस उसे इग्नोर कर देना तो देखो गाइस एकदम दिख रही है आपको फर्क तो आप बरी है स्टेप टू की जो की है स्क्राप आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है क्यूंकि हर एक पैक में नंबर वान नंबर टू लिखी गई है तो आप असानिससे इसे कर पाऊगे स्टेप वाइस वैसे वे हम चलगी बारे में आप तो पता ही है कि पहले आती है क्लेन फिरांटिया श्क्राप तो यह सब हमें अभी पता है तो अगर नहीं पता है तो भी कोई दिक्कत नहीं क्यूंकि लिखी गई है सब में … है काई लेकिन भॉत मोटे नहीं है की पर हश नहीं हो गया ये nên चले इसे अच्छी तरह से मसाज कर लेता है इससे इसकी स्मेल उतनी इसकी स्मेल नहीं है यह स्मेल ही नहीं है कुछ भी लेंज एक दॉपर हर्श नहीं है दाने जिसएं नहीं है यह दाने इतनी ताने चाहिए वरना काम कैसे करेगा वरना स्क्राब हो जाएगा तो ठीक है इसके वैंप अगे बीडिव हर्श नहीं बहुत अच्छी तरह से आपको स्क्रब कर लेनी है स्क्रब करने के बाद मैं अपनी फेस वाश करके आ गए हूँ और अब बारी है स्टेप नमबर थ्री की स्टेप नमबर थ्री है सिराम हर एक रोड़ा टिक में ठीक क्यों है यह देखो गाइस कितनी ठीक है ओ माइग गॉड देखो गाइस यह देखो गाइस दिखने है आपको इसे भी आपको अच्छी तरह से मसाज कर लेनी है और फिर वाइप आउट नहीं करनी है क्योंकि क्लेंजर और स्काप करने की बाद जो पोर्स उपन हो जाते है तो वह अब जब आप सीराम अप्लाई कर दोगे तो वह अच्छी तरह से अपकी स्कीन की नीचे स्केल सेल की अंदर घूस पाएगी और काम भी कर पाएगी सबको अच्छी तरह से हलके हातों से इसे इस तरह से अप्लाई कर लिए इसका भी कोई स्मेल नहीं है गाइस बहुत माइल्ड सा एक स्मेल है बहुत माइल्ड सा और अच्छी वाली है काइस मैं और भी ऐसी रिव्यू लाती रहूंगी और अगर आपको किसी प्रोड़क्ट की रिव्यू देखनी है तो प्लीज मुझे बोलना मैं जरूर लाऊंगी आप सबके लिए और मैं अपनी स्कीन पर उसे अप्लाई करके दिखाऊंगी वी तो आप जरूर और मैं ओने सब्सक्राइब करने हैं अब आपको चले जानी है स्टेव फोर पर तो वह है क्रीम मसाज क्रीम कि यह देखो गाइज इसका भी बहुत माइल फ्रेग्नेंस है बहुत माइल है ही नहीं कुछ फ्रेग्राइब इसे आपको अच्छी तरह से अपनी फेस पर फ्री टू फाइब मिनिट्स तक मसाज करने है और फिल वेट वाइप से वाइप अफ कर लेनी है धोनी नहीं है जैसे कि फेशल की रूटीन होती है गुट फैट्स की जो फेशल की टाती है गाइस उसमें एक बात अच्छी है कि ट्यूब दिया जाता है हाँ प्राइस इससे थोरी ज्यादा है लेकिन ट्यूब देने से अच्छा थे कि आप बात के लिए भी स्टोर कर सकते हो लेकिन इस तरह की पैकेट दिया गया है तो अब लग नहीं सको गए इसे तो यह एक डिजर्वेंटेज मुझे लगी तो मेरी मैसाज कंप्लिट हो गए है तो गाइस मैं एक वेट वाइट लेकर इसे वाइप आफ कर लूँगी आप अपनी जो फेस टावल है उसे भीगो कर अच्छी तरह से वाइटर स्कुईस अफ करकर फिर उससे भी अपनी फेस वाइप आफ कर सकते हो देखो गाइज मेरी स्कीम देखो गाइज एक मैं यह देखो गाइज दिख रहे है आपको देखो गाइज घर पर फेशल करने के लिए एकदम परफेक्ट है गाइज एकदम परफेक्ट और बहुत चीप भी है और आपको दो हफ़ते में एक बार एक फेशल कर लेनी चाहिए तो बस मैंने वाइप आप कर दी है और अब जो मेरी लास्ट टेप है वह है पैक देखो गाइज फाइब लिखी भी है तो आप मैं इसे अप्लाई कर लूँगी सारी की सारी कोड़ बहुत थीक है गाइज बहुत थीक है यह देखो कोई भी रानी सा वाटरी सा नहीं है तो मैं अपनी फिंगर की हेल्प से इसे अप्लाई कर लूँगी ओके इसमें एक स्मेल है किज और अच्छी वहली स्मेल है एक पूझा पूझा वली स्मेल है गाईज अगर वत्ति वली बहुत अच्छी वहलीस्मेल है और as usual guys मैं मेरी नोस की एक तरफ यूज कर रही हूँ लेकिन दूसरी तरफ मैं यूज नहीं कर पाऊंगी क्योंकि यह देखो फिर से वो नोस बंप जो है वो तो भाईया कभी भी नहीं जाएगी I think इससे एपलाइ करते वक्त थोरी सी बाइनिंग सेंसेशन मुझे हो रही है पता नहीं क्यों हो सकता है कि मैं आपको बोली भी कि बायोटिक की वी कुछ-कुछ प्रोड़क्ट अपलाइक करने वक्त बाइनिंग सेंसेशन होती है लेकिन उसे कोई हम नहीं होती है तो आइगेस कि इससे भी कोई हाम ना हो तो देखते हैं तो मैंने अपनी फेस पैक अपलाई कर दिया गाइस अब आपको 10-15 मिनिट्स रुखनी है क्योंकि अभी यह फेस पैक तो सुखनी वाली नहीं है क्योंकि अतनी गर्मी है बहुत जादा स्वेटिंग हो रही है तो यह तो पूरी तर और देखो गाइस दिख सकते हो तो बहुत अच्छी वाली है गाइस यह फेशियल किट अप घर पर कर सकते हो आसानी से नंबर लिखी गई है और एक पाउच की उपर तो आप कल लो इसे और इंक मेरी स्कीन कंबिनेशन टाइप अफ है और यह लिखी गई है कि फॉर्वा स् इसे कर सकते हो तो अब जरूर करो और मुझे बताना टीशर्ट चेंज हो गए क्योंकि वह वाली टीशर्ट मेरी एकदम भीग गई थी तो धोते वक्त क्योंकि इतनी जादा अपलाई कर ली थी और धोते वक्त वह पूरी पूरी तरह से भीग गई है इसलिए मैंने चेंज क अच्छी वीडियो आपको अच्छी लेगी है तो प्लीज गाई सब्सक्राइब कर दो मेरी चैनल को और शेर करो कॉमेंट करो बेल बटन को प्रेस कर देना जाते जाते ताकि हर नोटिफिकेशन आपको मिले और मैं आगे भी इस तरह की और भी सारी डेमो लाती रहूंगी आज के लिए इतना ही गाईस बाई बाई टेक क्या आज के लिए इतना ही गाईस बाई बाई टेक क्या